मीडिया की भूमिका। मीडिया और धन। मास मीडिया को कार्य करने के लिए भारी मात्रा में धन की आवश्यकता होती है। समाचार स्टूडियो संचालित करने, समाचार वाचकों और अन्य स्टाफ को नियोजित करने, प्रकाश व्यवस्थाओं, कैमरे, उपग्रहों जैसे उपकरणों और नवीनतम तकनीकों की आवश्यकता होती है और इसलिए यह महँगा होता है। यही कारण है कि अधिकतर टेलीविज़न चैनल और समाचार पत्रों का स्वामित्व बड़े व्यापारिक घरानों के साथ में है। मास मीडिया निरंतर धन अर्जित करने के तरीकों के विषय में विचार करता रहता है। यह मुख्य रूप से विभिन्न उत्पादों जैसे कारों, चॉकलेट, कपड़ों, मोबाइल फ़ोन आदि के विज्ञापन कर धन अर्जित करता है। एक ही वस्तु का बार बार विज्ञापन करना दर्शकों को उस वस्तु को जाकर खरीदने के लिए प्रलोभित करता है। मीडिया और लोकतंत्र। लोकतंत्र में मीडिया देश में और विश्व भर में होने वाली घटनाओं पर चर्चा करके नवीनतम समाचार और अपडेट प्रदान करता रहता है। इस प्रकार यह नागरिकों को जानकारी प्रदान करता है। उदाहरण के लिए, सरकार कैसे कार्य कर रही है। साथ ही नागरिक न्यूज़ स्टोरी के आधार पर कार्रवाई कर सकते हैं। उनमें से कुछ संबंधित मंत्रियों को पत्र लिखकर ऐसा करते हैं। कुछ सार्वजनिक विरोध प्रदर्शन आयोजित करते हैं या हस्ताक्षर अभियान चलाते हैं या यहाँ तक कि सरकार से अपने कार्यक्रम पर पुनर्विचार करने की मांग करते हैं। सार्वजनिक प्रदर्शन के दौरान लोग बड़ी संख्या में एकजुट होते हैं और किसी विशिष्ट मुद्दे पर मुक्ता रूप से अपना विरोध व्यक्त करते हैं। रैली का आयोजन करना, हस्ताक्षर अभियान चलाना, सड़कें जाम करना इत्यादि इसके लिए अपनाए जाने वालों को कुछ उपाय हैं। इस प्रकार यह महत्वपूर्ण है कि मीडिया द्वारा दी गई जानकारी संतुलित हो।